जूक से बनी संगिली हाँ बेटा इसी उम्मीद पे हमने तुम्हारे और रूद्र की शादी के लिए हामी भरी थी और वैसे भी केट की और अतनेश की भ्या को पांच साल हो गए आज सक हमारे कान में कलकारियों की आवाद सुनाई नहीं पड़ी तोड़ी बहुँ तो हमारे सपने तुमसे अरूद्र से ही है अब मैं और तुम्हारे सरसूर जी इकनी उम्मीद तो तुमसे करी सकते हैं ना ऐसा कुछ नहीं होगा कौरी और मेरे बच्चे बुल जा हमने तो ये सोचकर गौरी से तेरी शादी के लिए हामी बरी थी कि गौरी हमें एक नन्ना सा दूत्र देगी इस हवेली का चिराख देगी बस राजजान जी बस आज सक इसे समझाने से कुछ हासिल हुआ है मैं हमेशा हमेशा ये लड़का अपनी मन मानी करता आया है पाभू जी मेरा फैसला अटल है रोतर तुने समाज के सामने साथ फेरे लेकर कोरी को अपनी पत्नी माना है इस नाटक का क्या मतलब है बिटा राजजानी जी आज इतने खराब माहुल में भी गवरी की आँखों में मैंने जो चमक देखी उसे देखकर मुझे विश्वास हो गया यही लड़की है जो रूद्र को किसी भी हालात में समाल सकती है इस तुम थे ने खर्यों करें रूद्र तुम थाबिट क्रना चाथे अप्रूरी मैं तिरे साथ इस कंबरे में नहीं रोंगा जी बड़ी मा, बोलिए ये कहने को फोन किया तुमने जो मेरी मदद की है उससे मेरा काम बहुत आसान हो किया है बस इसी तरह मेरी मदद करके लेना गुद नाइट गुद नाइट अरे मा, आप यहां क्यों सो रहे हो और आपने तो आज कुछ खाया भी नहीं है न, कुछ तो खा लीजे आप नहीं बेटा, मुझे कुछ नहीं खाना जब नीरो परोय के दरा नक्रेगर नबंकर तो खाना खाने नहीं नहीं मैं तब तक नहीं खाऊंगी जब तक तु मेरी बात नहीं मानेगा तुझे खाना नहीं खाना है तो मत खा मैं तेरी ये बात नहीं मानूँगा तु बस कौरी, तु देखती जाए इस बात को साबित करने के लिए कि तु इस घर की बहु बनने के लायक निक्ती मैं और क्या क्या करती हूँ चाहे इसके लिए मुझे अपने बेटी के जजबातों से ही क्यों न खेलना पड़े जोक से बनी संगिनी